नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi का खास कार्यक्रम जिसमें आज हम बात करने जा रहे हैं कि अगर आपकी समस्या है शादी ना होना तो आप कैसे शादी कर सकते हैं, उसके पीछे क्या ज्योतिष उपाय हैं, उसके बारे में हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ हैं आचार्य एस के शुक्ला जी। बहुत बहुत स्वागत है आपका Prabhasakshi में।
धन्यवाद।
मैं आपसे जानना चाहूँगी कि कई बार ऐसा होता है, बहुत लोग आजकल ओवर एज हो रहे हैं, शादी नहीं हो रही है, करियर में बिजी हैं, कहीं ना कहीं इंगेज हैं, जिसकी वजह से वो शादी नहीं हो पा रही है उनकी। तो ऐसे में क्या कारण होते हैं शादी ना होने के और उसके पीछे क्या उपाय करके वो अच्छा जीवन, शादीशुदा जीवन अच्छा व्यतीत कर सकते हैं?
बहुत बहुत धन्यवाद रेणु जी, मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ मैं भी, और मैं आशा करता हूँ कि आप सभी भी अच्छे होंगे। और आज आपने एक जो टॉपिक छेड़ा है, ये टॉपिक बहुत ही कॉमन टॉपिक है जो शादी से रिलेटेड देखा जाता है। अब इसके अंदर क्या होता है कि Kundli का जो चार्ट है अगर हम देखते हैं तो उसके अंदर क्या होता है कि सेवन्थ हाउस जो है वहाँ पर जुपिटर का, सेवन्थ हाउस में सैटर्न का, सेवन्थ हाउस में मंगल का अगर गोचर है, अगर वो वहाँ पे युति संबंध बना के बैठे हुए हैं या वहाँ पे उपस्थित हैं वो, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि उनका जो विवाह है वो विलंब से होगा या देरी हो जाएगी उसके अंदर, और ऐसे लोग जो होते हैं करियर पे फोकस ज़्यादा करने लगते हैं।
आपने अभी एक बात बोली है सेवेंथ हाउस, तो इसे कुछ सरल शब्दों में बता सकते हैं जो ऑडियंस को आसानी से समझ में आए?
ठीक है, मैं बताना चाहता हूँ कि हमारी Kundli में बारह भाव होते हैं, बारह घर होते हैं Kundli के, और बारह घर में जो होता है सेवन्थ हाउस जो होता है, सातवां जो घर होता है Kundli का, उसको कहते हैं मैरिज का घर। और यहाँ से जो भी प्लेनेट होते हैं, जैसे कि अगर यहाँ पे पापक ग्रह कोई बैठे हैं, जैसे कि शनि, गुरु और राहु, यहाँ पे मैंने जैसे कि बताया आपको, अगर वो बैठे हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है, विवाह विलंब होता है। जैसा कि आपने सुना होगा कि मांगलिक है तो मंगल का जो व्यक्ति होता है उसके साथ में विवाह में विलंब होने लगता है। तो वैसे ही शनि भी अगर बैठे हों वहाँ पर और मंग और बृहस्पति भी बैठे हों वहाँ पर, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि विवाह में विलंब होता है। ऐसे लोग क्या होते हैं, करियर में मेच्योरिटी ज़्यादा दिखाने लगते हैं और करियर के पीछे मेट्रो लाइफ है तो वो आगे बढ़ते हैं। अब इस कंडीशन में हमें करना क्या चाहिए, देखिए अगर यहाँ पे सेवन्थ हाउस में शनि बैठे हैं तो विवाह जो है वो थर्टी थ्री प्लस के बाद ही होता है, और अगर यहाँ पे जुपिटर बैठे हैं तो वहाँ पर कंडीशन थर्टी के बाद विवाह होता है। अब यहाँ पर अगर राहु बैठे हैं तो राहु क्या होता है, मल्टीपल जगहों पे दिक्कत पैदा करते हैं। क्या होता है, या तो सही पार्टनर नहीं मिल पाता है हमें, हम चुनाव करते हैं, हमारा जो है मैच मेकिंग नहीं हो पाता है, या तो हमारा उसके साथ करियर मैच नहीं होता है। तो बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी समस्याएं देखने में आती हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, इसके लिए छोटी-छोटी टिप्स होती हैं, उस पर हम वर्क कर सकते हैं, जिससे कि हमारी जो है विवाह से रिलेटेड समस्याएं जो हैं वो दूर हो सकती हैं। तो
वही टिप्स मैं आपसे जानना चाहूँगी।
ठीक है, मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए होता क्या है कि अगर आपके प्लैनेट्स आपकी Kundli में आपके जुपिटर, शनि और राहु, जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर ये तीनों प्लेनेट यहाँ पे बैठे हुए हैं और यहाँ पे मंगल भी है, तो इस कंडीशन में विवाह की देरी के लिए आपको सबसे अच्छा उपाय करना चाहिए, आपको मंगला गौरी की पूजा करनी चाहिए। माता कात्यायनी की पूजा भी होती है, मंगला गौरी की भी पूजा होती है, दोनों की पूजा आप कर सकते हैं। इसमें सिंपल सा उपाय होता है, आपको माँ कात्यायनी महामंत्र का जाप करना चाहिए और एक दीपक जलाना चाहिए, छोटा सा घी का दीपक, और रेगुलर इसको अष्टमी से शुरुआत करें। अष्टमी तिथि महीने में दो बार आती है, शुक्ल पक्ष की अष्टमी से इसकी शुरुआत करनी चाहिए आपको।
तो ये जो पूरी विधि है आपने कात्यायनी माता की पूजा करने के लिए जो कहा है, क्या हमें ये पंडित से करानी चाहिए या खुद से खुद से भी आप कर सकते हैं?
देखिए, किसी भी मंत्र का उच्चारण आप, आप, आप अगर स्वयं कर सकते हैं, किसी भी मंत्र का उच्चारण अगर आप स्वयं कर सकते हैं तो उस कंडीशन में आपको उसको स्वयं करना चाहिए, और अगर आप मंत्र नहीं बोल सकते हैं तो आपको किसी ब्राह्मण से करवाना चाहिए।
हम्म। ओके।
तो उसमें स्वयं भी करने का फल उतना ही है और अगर आप ब्राह्मण से करवाते हैं तब भी उतना ही फल आपको मिलेगा। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आप स्वयं करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि छोटा सा मंत्र है और आज के समय पे देखिए संस्कृत उच्चारण करना बहुत ज़्यादा टफ नहीं है और आप उसको कर सकते हैं।
तो शॉर्ट में विधि बता दीजिए कैसे करें ये पूजा।
विधि के लिए आपको क्या करना चाहिए, शुक्ल पक्ष की अष्टमी के दिन आपको प्रातःकाल स्नान आदि करने के बाद, नित्य कर्म करने के बाद आपको अपने मंदिर में साफ सफाई कर लेनी चाहिए। उसके बाद वहाँ पर आप घी का दीपक जलाएं और हो सके तो गाय का घी हो तो ज़्यादा बेटर हो, और इसको जलाकर उसके बाद वहाँ पर आप एक लाल आसन बिछाएं और लाल आसन बिछाकर वहाँ पर आप बैठ जाएं और बैठने के बाद आप जो है एक माला 108 बार माँ कात्यायनी महामंत्र का जाप आप करें। इसको करने से विवाह से संबंधित समस्याएं जो है वो दूर होती हैं। ये स्त्रियों के लिए उपाय है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये स्त्रियों के लिए उपाय है जिनके विवाह में देरी हो रही है। अगर यही चीज़ अगर पुरुषों में आ रही है तो पुरुषों को ऐसे ही सेम उपाय करना चाहिए, मंदिर में दीपक जलाना चाहिए। दीपक जला के पत्नी मनोरमा देही मनोविदानुसारणिम तारणिम संसार सागर से कुलोद्भवम, इस मंत्र का जाप करना चाहिए। पत्नी प्राप्ति के लिए ये शुभ मंत्र है और ये दुर्गा सप्तशती का अमोघ मंत्र है। इसको करने से विवाह में हो रही देरी और जो भी प्लेनेट संबंधित समस्याएं हैं वो दूर होती हैं।
इसके अलावा कोई और उपाय भी है?
इसके अलावा और उपाय है, अगर आप मंत्र जाप नहीं कर सकते, जैसा कि बहुत सारे लोग होते हैं जो कि मेट्रो लाइफ में हैं, उनके पास समय नहीं है और समय के अनुसार वो कार्य नहीं कर पा रहे हैं, तो वो ये कर सकते हैं कि वो शुक्रवार के दिन सुगंधित वस्तुओं का जो है वो प्रयोग कर सकते हैं, उसको दान कर सकते हैं। जैसे इत्र लगा सकते हैं आप, सफ़ेद कपड़े पहन सकते हैं। साथ में आप जो है शुक्रवार के दिन छोटे बच्चे, छोटी कन्याएँ जो होती हैं उनके लिए आ, कुछ फल जो है वो डोनेट कर सकते हैं। इसको करने से विवाह से संबंधित समस्याएं दूर होती हैं। और ऐसे ही स्त्रियों के लिए मैं बताना चाहता हूँ कि उनको क्या करना चाहिए, लड़कियों को क्या करना चाहिए। आप गुरुवार के दिन जो है आप या तो फास्ट रख सकते हैं, आप गुरुवार का फास्ट रख लीजिए, और नहीं तो गुरुवार के दिन आप एक काम कर सकते हैं, हल्दी, गुलाब जल, केसर पानी में डाल के स्नान करें और साथ में आप केसर का तिलक लगाएं। ये रेगुलर आपको करना है हर गुरुवार के दिन। इसको करने से आपकी जो विवाह से संबंधित समस्याएं वो दूर होती हैं और शीघ्र से अच्छे वर की प्राप्ति होती है आपको।
चलिए, आपने बताया, ये बहुत सारे उपाय बताए, लेकिन चलो मान लेते हैं शादी हो जाती है, हम सारे अपने ग्रह ठीक कर लेते हैं, शादी हो गई।
जी जी।
अब अपनी शादी को सही से शादी चलती रहे उसके लिए क्या करना होगा और कैसे पता चलेगा कि हमारे आने वाले समय में कुछ प्रॉब्लम आ सकती है शादी में, तो उसके लिए क्या है, उस तरह से क्या उपाय है कि पहले इंडिकेशन कैसे मिल सकता है?
देखिए रेणु जी, आपको मैं बताना चाहता हूँ कि होता क्या है कि आ, समय चक्र एक जैसा तो कभी नहीं रहता है, ग्रह चाल परिस्थितियाँ बदलती रहती हैं और यहाँ पे क्या करना होता है, हम अपनी अगर कुंडली को देख सकते हैं तो किसी अच्छे जानकार हमारे गुरु हैं, हमारे जो कुल पुरोहित हैं, हम उनसे कंसल्ट कर सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं।
जी।
समय के अनुसार जो है अपने जो घर की स्त्रियाँ होती हैं उनका काम होता है धर्म पत्नी, वो धर्म के प्रति प्रेरित होती हैं, तो अपने घर में जो है आ, हो रही समस्याओं को आने से पहले वर्ष में एक बार ज़रूर अपने बच्चों की, परिवार की या अपनी कुंडली जो है वो किसी अच्छे ज्ञानी से आप दिखाएं, जानकार दिखाएं, और दिखाने के बाद उसमें जो भी ग्रह गोचर परिवर्तित होते हैं उनसे संबंधित जो है वो आप दान पूजा पाठ अगर आप करवा लेते हैं या खुद करते हैं तो उससे घर के अंदर इस प्रकार की जो समस्याएं हैं वो नहीं आती हैं। अब होता क्या है कि हमें विवाह से संबंधित समस्याएँ जो हैं उसका ही सामना करना है, तो अगर उसको दूर करना है तो उसके लिए देखिए आपको सिर्फ और सिर्फ जो है आपको गुरुवार के दिन आपको ब्राह्मणों को दान देना चाहिए, या आप ऐसा कर सकते हैं जो बुजुर्ग व्यक्ति है, अगर मैं बात करता हूं तो 55 से लेकर और 70 तक कोई ऐसा बुजुर्ग व्यक्ति है जो असहाय है, जिसकी आ, कोई हेल्प ना करता हो, आप ऐसे व्यक्ति की आप हेल्प कर सकते हैं। अगर आप कर रहे हैं तो उससे भी आपका बृहस्पति स्ट्रांग होता है, तो आप उनकी ब्लेसिंग्स ले सकते हैं। और ब्लेसिंग्स लेने से क्या होता है कि आपका जो गृहस्थ जीवन है वो आपका अच्छा रहेगा, क्योंकि आशीर्वाद आशीर्वाद में चार अक्षर होते हैं, आ से आयु की वृद्धि होती है, श्री से धन की वृद्धि होती है, वा से वंश की वृद्धि होती है, और चौथा अक्षर होता है दान। अगर दान धर्म हम पूजा और या इस तरह की ब्लेसिंग्स हम लेते हैं तो हमारा वैवाहिक जीवन अच्छा रहता है।
इसके अलावा मैं जानना चाहूँगी, शादी में जो समस्या आती है वो मांगलिक लोगों को ज़्यादा आती है, तो मांगलिक के लिए स्पेशल मांगलिकों के लिए क्या उपाय होते हैं?
देखिए मंगल जो है, अगर देखा जाए तो कुंडली के अंदर इसका बहुत सारा आ, कई बार देखा गया है कि हमारी जो कुंडली होती है वो मांगलिक है। मंगल पांच प्रकार के होते हैं, एक लगन का मंगल होता है, एक फोर्थ हाउस का मंगल होता है, एक सेवन्थ हाउस का मंगल होता है, एक एट्थ हाउस का मंगल होता है, ऐसे, ऐसे ट्वेल्थ हाउस का मंगल होता है। तो ये पांच प्रकार के जो मंगल होते हैं इसके अंदर अब क्या होता है कि साउथ में इसको सेकंड हाउस से भी देखा जाता है, इसलिए पांच प्रकार से टोटल हो जाते हैं। ठीक है, दक्षिण भारत में, हमारे नॉर्थ में आ, इसका जो होता है चार प्रकार का वर्णन है, तो हम चार प्रकार से इसको देखते हैं। अब क्या होता है कि अगर लगन का मंगल है और अगर आपका फोर्थ हाउस का मंगल है तो इतना ज़्यादा दोषकारक नहीं होता है। सेवन्थ हाउस का और एट्थ हाउस का जो मंगल है वो दोषकारक होता है। विवाह में कई बार आपने सुना होगा कि विवाह होने के बाद दोनों में से एक व्यक्ति के साथ कुछ मिस हैपनिंग हो गई है, इस प्रकार की कोई समस्या हो गई है, या विवाह में देरी हो गई, या विवाह होने के बाद दोनों के संबंध जो है अच्छे नहीं चल रहे हैं, विवाह में गृह कलेश चल रहा है या डिवोर्स तक बात चली जा रही है, तो इस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए, हमें जो है आ, आपको एक काम करना चाहिए, जैसे कि आपके घर में जो आपका ब्रह्म स्थान होता है, जो आपका सेंटर पॉइंट पॉइंट होता है घर का। अब जैसे लोग जो है आजकल छोटे-छोटे फ्लैट्स में रहते हैं, मैं छोटी-छोटी समस्याओं को साथ-साथ बताता भी जाऊंगा कि कैसी समस्याएं भी फेस करते हैं लोग।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो छोटे-छोटे फ्लैट्स में रहते हैं, अब उनके पास ब्रह्म स्थान नहीं हो पा रहा या इस तरह की चीज़ नहीं होती, तो घर के अंदर आप जो है मंगल यंत्र की स्थापना कर सकते हैं। छोटा सा मंगल यंत्र होता है, दो चीज़ से आपको मार्केट में भी अवेलेबल हो जाएगा, और नहीं तो आप उसको जो है खुद भी आप भोजपत्र पे बना सकते हैं। आप उसको बनाकर आप घर में स्थापित कर दें और स्थापित करने के बाद उसकी नित्य प्रतिदिन उसकी पूजा करते रहें। इसको करने से आपकी जो भी समस्याएं हैं, मंगल से रिलेटेड जो समस्याएं हैं वो दूर होती हैं। अगर आपके विवाह में देरी हो रही है, मंगल के कारण से देरी हो रही है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना होगा, आपको एक छोटा सा उपाय करना पड़ेगा। आप जो है मंगलवार के दिन आप जो है अपने जो भाई बंधु मित्र हैं, जो ऐसे हैं जो असहाय हैं, जिन जो हमारे परिवार से रिलेटेड भी हो सकते हैं, ऐसे भी लोग होते हैं जो जिनके पास जो है फाइनेंस कंडीशन जो अच्छी नहीं होती है, आप उनकी जो हेल्प कर सकते हैं। या आप एक काम कर सकते हैं, अगर ये भी नहीं कर सकते हैं तो आप जो है छोटे बच्चे जो होते हैं, जिनको कहते हैं कि पाँच से लेकर दस साल तक, ऐसे यूथ बच्चे जो होते हैं, हमारे मेल बच्चे जो होते हैं, इन बच्चों को आप जो है हलवा हो या कुछ मीठी वस्तु है वो आप डोनेट कर सकते हैं। इसको करने से भी आपकी मंगल जनित जो भी समस्याएं हैं वो दूर होती हैं।
ओके, इन तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
आप देख रहे थे Prabhasakshi. ऐसे ही लेटेस्ट खबरों के लिए, देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।
नमस्कार।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।